Hello everyone, welcome back to my channel Chatterbox. I am Smita और मैं रहती हूँ Sweden में। आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाने जा रही हूँ हमारे घर का किचन। हम यहाँ पर रेंट पे एक 2 BHK apartment में रहते हैं। तो यहाँ पर अपार्टमेंट्स में किस टाइप के किचन होते हैं और हमको किचन में क्या क्या चीजें अवेलेबल होती हैं पहले से और हमको क्या क्या खरीदना पड़ता है, ये मैं आपको बताऊंगी आज की इस वीडियो में।
तो ये है मेरा किचन। इंडिया में थी तो सोच भी नहीं सकती थी कि कभी अपना किचन में वाइट पेंट करवाऊंगी, और यहाँ पर तो पूरे घर के साथ साथ किचन भी वाइट ही है। तो ये है मेरे किचन का एंट्रेंस, जहाँ पर घुसते ही लेफ़्ट साइड में आप देखेंगे तो एक कैबिनेट है। इसमें मैं अपना वैक्यूम क्लीनर रखती हूँ। यहाँ पर तो वैसे झाड़ू भी है मेरे पास, लेकिन वैक्यूम क्लीनर से ही यहाँ जनरली हम यहाँ पर साफ़ करते हैं घर को। उसके बाद दिए हैं दो बड़े बड़े फ्रिज है हमारे पास। उसके बाद इसमें हैं दो बड़े बड़े फ्रीज़र्स, जो हमको ज़रूरत पड़ता ही है यहाँ पर रहते हुए, क्योंकि जो मोस्टली फ़िश वगैरह है वो हम लोग फ्रोज़न ही लाते हैं, फ्रोज़न ही लाना पड़ता है, क्योंकि यहाँ से मार्केट भी काफ़ी दूर पड़ता है और जनरली फ्रेश फ़िश यहाँ पर मिलता नहीं है, तो फ्रोज़न ही खाते हैं हम। उसके बाद इधर देखेंगे तो ये है यहाँ पर हमारा डिश वॉशर। तो इसमें मैंने बर्तन यहाँ पर लोड करके रखे हुए हैं, लेकिन मैं अभी तक चालू नहीं की हूँ क्योंकि और भी कुछ बर्तन जाएंगे रात के डिनर के बाद।
डिश वॉशर है हमारे पास, तो फिर ऐसा लगता है कि सारे बर्तन तो यहीं धुल जाते हैं तो काम कितना कम हो जाता है। लेकिन सारे बर्तन यहाँ नहीं धो पाते ना हम, जैसे कि नॉन स्टिक पैन्स वगैरह जो है वो हम हाथ से ही धोते हैं। डिश वॉशर में देने से गर्म पानी से पूरा धुलता है तो बहुत जल्दी खराब होने का चांसेस रहता है। फिर जैसे हम कुकर यूज करते हैं, हम तो डेली लगभग दाल बनाने के लिए या फिर कुछ भी दूसरा वेजिटेबल्स बनाने के लिए हम लोग कुकर यूज करते ही हैं। तो फिर कुकर हम डिश वॉशर में देते हैं तो वो अच्छी तरह से धुलता नहीं है, तो हमेशा हम कुकर हाथ से ही धोते हैं। तो फिर ऐसे कुछ कुछ चीजें हैं, मतलब ऐसे बहुत सारी चीजें हैं जो हमको हाथ से ही धोना पड़ता है, हम डिश वॉशर में नहीं देते हैं।
एक चीज़ और, यहाँ पर जो बटन्स है ये जो देख रहे हैं ये उल्टा लगता है हमारे देश से, क्योंकि ऐसे कंडीशन में रहता है तो ये हम ऑन किए हैं हमारे देश में, लेकिन यहाँ पर ये उल्टा है, ये ऊपर साइड दबाएंगे तो ये ऑन होता है। फिर ये है हमारा बेसिन और ये हमारा नल। और जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरे पास कोई आरओ या फिर कोई वाटर प्यूरीफायर नहीं है। इसी नल से हम ड्रिंकिंग वाटर भी अवेलेबल होता है और बर्तन वगैरह धोने के लिए भी हम इसी नल का पानी यूज़ करते हैं। इसको अगर लेफ़्ट साइड घुमाते हैं तो गर्म पानी आता है, बहुत ज़्यादा गर्म पानी आता है। और अगर इसी नल को हम लेफ़्ट साइड में देंगे तो एकदम ठंडा पानी आएगा, जो कि ड्रिंकिंग वाटर है। गर्म पानी को हम पीने के लिए यूज़ नहीं करते, वो पीने लायक नहीं होता है। और जो ठंडा पानी होता है लेफ़्ट साइड घुमाने से, उसको हम पीने के लिए यूज़ करते हैं। और Sweden में आप कहीं भी चले जाइए यही सिस्टम है। इवन आप वॉशरूम में जाएंगे तो वॉशरूम में भी यही सिस्टम है और वॉशरूम का पानी भी आप यूज़ कर सकते हैं पीने के लिए। उसके बाद यह है मेरा डस्टबिन।
इसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ किचन का सबसे इम्पॉर्टेंट जगह जहाँ मैं खाना बनाती हूँ। तो ये सामने में एक साथ में चिमनी भी है, इसमें लाइट्स हैं और ये फ़ैन भी दिया हुआ है। फिर ये मेरा कुकटॉप इंडक्शन टाइप है जिसमें 4 स्टोव्स दिए हुए हैं, तो कभी कभी चारों स्टोव यूज़ हो ही जाते हैं यहाँ पर। और
बहुत सारे घरों पे यहाँ पर दिया हुआ रहता है, इसके जो नॉब्स रहते हैं यहाँ पर दिया हुआ रहता है, जिसको आप यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हैं। लेकिन वो थोड़ा खतरा होता है बच्चों के लिए, क्योंकि बच्चे फिर घूमते फिरते आते हैं और घुमा देते हैं, कभी कभी चालू हो जाता है। ऐसे मेरे कई फ्रेंड्स हैं जो अपनी दास्तां सुनाते रहते हैं।
वैसे इस कुकटॉप में मैं इंडिया का जो कढ़ाई आता है ना प्रॉपर ऐसे, तो उस कढ़ाई को मैं बहुत ज्यादा मिस करती हूँ। यहाँ पर तो वैसी कढ़ाई बैठेगी नहीं, तो यहाँ पर हम लोग को फ्लैट पैन यूज करना पड़ता है। तो मैं वो वाला कढ़ाई इंडिया का बहुत ज्यादा मिस करती हूँ। ऐसा लगता है मुझे उसमें कम तेल देते हैं तो बहुत अच्छा सा फ्राई हो जाता है, लेकिन यहाँ पर फ्लैट पैन में तेल डाल के कुछ बनाते ना तो वो मजा नहीं आता है मुझे। <laughs>
फिर ये है हमारा अवन। मुझे तो लगता है यूरोपियन कंट्रीज़ में अवन होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ पर फ्रोज़न फूड बहुत ज़्यादा मिलता है, तो इसमें काफ़ी अच्छा बेक हो जाता है। अगर आप ऑयल ज़्यादा यूज़ नहीं करना चाहते हो तो इसमें आप बहुत अच्छे से कुक कर सकते हो कम तेल में। उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ यहाँ पर ये जो सेक्शन है, यहाँ पर 3-4 ड्रॉज़ हैं। तो फर्स्ट सेक्शन जो है ये पूरा कटलरीज़ का है और इस ड्रॉ में है ढेर सारे मसाले, क्योंकि मेरे हस्बैंड जो है काफ़ी ज़्यादा फूडी हैं और वो बहुत अच्छा खाना भी बनाते हैं, तो उनको खाना खाना भी बहुत पसंद है और खिलाना भी बहुत पसंद है। देखिए सारे छोटे छोटे बर्नी के ऊपर में नाम लिखे हुए हैं, कौन सा मसाला क्या है। उसके बाद और ड्रॉस है जिसमें मैं कुछ कुछ बर्तन रखी हूँ। फिर ये वाले कैबिनेट में भी मैं कुछ हैंडी चीज़ें रखी हूँ और ऊपर में देखिए एक छोटा सा मेरा मिनी बार है। <laughs> फिर यहाँ के शेल्फ में मैं रखी हूँ कुछ कप्स है, ग्लास और कुछ बाउल्स है। यहाँ के लोग इतने लंबे होते हैं कि चारों शेल्फ का यूज़ कर ही लेते हैं, लेकिन मेरा हाइट इतना छोटा है कि मैं स्टार्टिंग के 2 शेल्फ तो अच्छे से यूज़ कर लेती हूँ, लेकिन उसके ऊपर का शेल्फ यूज़ करने के लिए मुझे स्टूल का यूज़ करना पड़ता है। तो हमारे किचन पे हम जब यहाँ पर आए तो हमको ऑलरेडी डिश वॉशर, माइक्रोवेव और अवन ऑलरेडी अवेलेबल था, लेकिन ऐसे कई रेंटल अपार्टमेंट्स हैं जहाँ पर ये सब चीज़ें नहीं रहते हैं, उनको हमको अलग से जाके ख़रीदना पड़ता है, लेना पड़ता है। खैर ये डिपेंड भी करता है बिल्डर्स के ऊपर कि वो अपने अपार्टमेंट्स में क्या क्या फैसिलिटीज़ देना चाहते हैं। फिर ये जो है ये मैं अभी अभी ली हूँ, रिसेंटली अमेजन से ऑर्डर की थी, ताकि सामान रखने के लिए काफ़ी स्पेस हो जाता है, एक के ऊपर एक रखते हैं तो। और ये है मोका मास्टर, जिसमें हम पीते हैं ब्लैक कॉफ़ी। चाय तो हम पीते ही हैं, हम इंडियंस हैं तो ऑब्वियसली चाय की लत तो लगी हुई है, लेकिन यहाँ पर रहते रहते फिर ऐसे ब्लैक कॉफ़ी भी पीने लगे हैं अभी।
तो सामान वामान रखने के लिए तो काफ़ी कैबिनेट्स हैं यहाँ पर, पूरा भरा हुआ है। ये देखिए, ये मेरी बेटी का कारनामा, फ्रोज़न की बहुत बड़ी फ़ैन है तो स्टिकर्स लगा के रखी है। तो किचन में ये सब आइटम्स के साथ साथ ये हमको ये लाइट जो रहता है ये भी यहाँ पर अवेलेबल रहता है। ये लाइट और ये जो नीचे कुकटॉप के ऊपर में चिमनी में ये जो लाइट्स है, LED lights है, ये यहाँ पर पहले से हमको मिला हुआ था। आप जब कोई नया अपार्टमेंट यहाँ पर लेते हैं तो आपको सिर्फ किचन और बाथरूम में ही आपको लाइट मिलेगा, बाकी सारे रूम्स में आपको खुद को लाइट लेना है। और देखिए यहाँ का फ्लोरिंग भी, यहाँ का फ्लोरिंग जो है पूरा वुड का है। Then इसके बाद ये है हमारा डाइनिंग एरिया। तो हम तो सिर्फ 3 लोग ही हैं तो हमारे लिए एक छोटा सा डाइनिंग टेबल हमारे लिए मोर देन इनफ है, लेकिन यहाँ पर चाहे तो एक बड़ा सा टेबल चेयर भी यहाँ पर आ सकता है। तो काफ़ी स्पेशियस है ये जगह। और अगर इसी किचन में देखेंगे तो यहाँ पर 2 डोर भी हैं आपको। ये जो राइट साइड में है ये जो है ये लॉन्ड्री के लिए है, और अगर आप लेफ़्ट साइड देखेंगे तो ये हमारे बेडरूम को जाता है। और ये जो आप वाइट कलर का एलिमेंट देख रहे हैं ये है हीटर, जो पूरे घर पे लगा हुआ है हर जगह पर। ऐसे कि मोस्टली ये विंडोज़ के नीचे में ऐसे लगे हुए हैं ताकि घर गर्म रहे। तो बाहर का टेम्परेचर जैसे ही 10 से नीचे चला जाता है, हीटर अपने आप चालू हो जाता है घर गर्म करने के लिए। मैं विंडो खोलकर आपको मैं यहाँ का सामने का नज़ारा दिखाती हूँ कि कैसा दिखता है। वैसे तो पूरा पहाड़ी एरिया है ये। वैसे समर का ही एक टाइम है जब हम ऐसे विंडो ओपन करके बाहर देखते हैं, वरना ठंडी में कहाँ विंडो खोलते हैं और ऐसे ठंडी ठंडी हवा कौन घर पे लेता है। तो ये एक ही एक टाइम है जब हम ऐसे विंडो खोलते हैं, बाहर देखते हैं, बाहर के नज़ारे का मज़ा लेते हैं ऐसे विंडो से। और ये जो आप ब्लैक कलर का नीचे में देख रहे हैं ये है डस्टबिन। तो हमारा जो भी कचरा घर पर है हम उसको सूखा कचरा, गीला कचरा ऐसे अलग करके रखते हैं और नीचे जाके वहाँ पर जाके फेंक कर आते हैं। तो यहाँ पर जो है कोई ऐसा कोई गाड़ी नहीं आता कि गाड़ी वाला आया घर से कचरा निकाल <laughs> ऐसा कोई गाड़ी यहाँ पर आता नहीं है जिसको सुनकर हम नीचे जाए और कचरा फेंके। हमको खुद को नीचे जाकर यहाँ पर कचरा फेंक के आना पड़ता है। ग्रीनरी ही ग्रीनरी है चारों तरफ, देखिए। और जब यहाँ पर स्नो होता है तब यहाँ से जो नज़ारा देखने को बनता है बहुत अच्छा दिखता है।
I hope आज की ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। मैं किसी दिन अपना घर भी आपको जरूर दिखाऊंगी। सो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें and don't forget to hit the like button. Thanks for watching, bye bye.